फिर आ गया हूं लेके आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड हेल्पफुल और इंपॉर्टेंट वीडियो जिसका नाम है Facebook Media ko Telegram par Share kare ऑटोमेटिकली। आज ऐसा ऑटोमेशन सिखाने वाला हूं जिसकी हेल्प से क्या होगा कि जब भी आप आपके फेसबुक के ऊपर, चाहे वो वीडियो हो चाहे वो इमेज हो, किसी भी डिस्क्रिप्शन के साथ पोस्ट करोगे तो ऑटोमेटिकली वो सेम पोस्ट, वो सेम इमेज, वो सेम वीडियो सेम डिस्क्रिप्शन के साथ एज अ पोस्ट शेयर हो जाएगा आपके टेलीग्राम के ग्रुप या चैनल के ऊपर बिना आपके इन्वॉल्वमेंट के। जी हाँ, ये पॉसिबल है। एक ऑटोमेशन हम सेट करेंगे हमारे फेसबुक पेज और टेलीग्राम के बीच में। तो क्या होगा, जब भी हम जाएंगे हमारे फेसबुक पे इमेज या वीडियो पोस्ट करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो सेम इमेज होगी या वीडियो होगी डिस्क्रिप्शन के साथ शेयर हो जाएगी हमारे टेलीग्राम के चैनल या ग्रुप पे, जिस भी चैनल या ग्रुप पे हम चाहते हैं। तो हमारी जो मैनुअल प्रोसेस होती थी वो बच जाएगी। हम वहां पे भी वीडियो डालते थे, फिर जाके टेलीग्राम चैनल पे भी डालते थे, तो ये अब हमें नहीं करना पड़ेगा। बेस्ट पार्ट ये है कि आपको इस ऑटोमेशन को करने के लिए किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स का आना जरूरी नहीं है। हेल्प लेनी पड़ेगी एक सॉफ्टवेयर की जिसका नाम है Pabbly Connect. क्यों लेनी पड़ेगी? क्योंकि ये दोनों ही डिफरेंट टाइप के एप्लीकेशंस हैं और इन दोनों के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है। तो कनेक्शन बनाना असंभव था जब तक Pabbly Connect नहीं आया, क्योंकि Pabbly Connect का काम ही यही है कि वो अलग-अलग तरह के एप्लीकेशंस को आपस में लाके जोड़ देता है, कनेक्ट कर देता है। 850 प्लस ऐसे एप्लीकेशंस हैं जिनको Pabbly Connect इंटीग्रेट कर सकता है, ऑटोमेट कर सकता है। ऊपर से आप Pabbly Connect को एक फ्री सॉफ्टवेयर कह सकते हो क्योंकि 100 टास्क मंथली के फ्री देता है एंड फ्री में हम अकाउंट भी बना सकते हैं। तो फिर देर किस बात की है, आइए मेरे साथ, मैं आप लोगों को सिखाता हूं कि कैसे आप भी इस ऑटोमेशन को सेट करके अपना टाइम एंड जो मनी है दोनों सेव कर सकते हो। पूरी प्रोसेस बताऊंगा कहां क्या करना है क्या नहीं, अभी अपनी स्क्रीन पर। ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com, press enter. ये है ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। ओके, फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर। एक्सेस नाउ पर क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। ओके, डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। राइट हैंड साइड में क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन आएगा, हमें उस पर क्लिक करना है और हमारे वर्कफ्लो को एक नाम दे देना है। ओके, तो जैसे ही ओपन होगा वैसे ही हम ये प्रोसेस करेंगे। क्लिक किया, नाम दे देता हूँ Facebook pages, Facebook pages to Telegram. Okay, मैंने नाम दिया है फेसबुक पेजेस टू टेलीग्राम। आप चाहें तो कुछ और नाम भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। सो वर्क फ्लो को नाम देने के बाद एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्क फ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्क फ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में।
है ना। सो नाम देने के बाद मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे फेसबुक पेज के अंदर जब भी हम कोई न्यू फोटो या वीडियो या फिर कोई टेक्स्ट पोस्ट करें, कोई भी पोस्ट करें, तो ऑटोमेटिकली वो एज अ मैसेज शेयर हो जाए हमारे टेलीग्राम के चैनल या ग्रुप पे, जिस पे भी हम चाहते हैं। सो ऐसा करने के लिए हम फर्स्ट एप्लीकेशन में सबसे पहले तो चूज़ कर लेंगे हमारे फेसबुक पेजेस को। सर्च किया, चूज़ कर लिया। देन ट्रिगर इवेंट में चूज़ करूँगा न्यू पोस्ट को, देन कनेक्ट पे क्लिक करूँगा कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Facebook pages पे। ओके, देन कनेक्शन सक्सेसफुली हो जाएगा क्योंकि मेरा फेसबुक का अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन है, जैसा कि आप देख रहे हैं। आप भी आप भी कनेक्शन करने से पहले मेक श्योर कर लीजिएगा कि आपका फेसबुक अकाउंट लॉगिन है या नहीं। Okay, so yes, connected show हो रहा है। फर्स्ट जो फील्ड आई है वो आई है पेज की। यहाँ से मुझसे पूछ रहा है सर कौन से पेज के अंदर आप चाहते हैं कि जब भी आप पोस्ट क्रिएट करें तो मैं मैसेज सेंड कर दूँ टेलीग्राम पे। सो, मैं चाहता हूं कि Pabbly टेक वाला जो पेज है जो कि ओपन है यहाँ पे, ये Pabbly टेक नाम का जो पेज है, इस पेज पे जब भी मैं कोई भी पोस्ट करूं, चाहे वो इमेज हो, वीडियो या टेक्स्ट पोस्ट हो, तो वो सेम पोस्ट आप शेयर कर दो मेरे टेलीग्राम के ग्रुप या चैनल पे। सो, ऐसा करने के लिए मुझे यहाँ पे Pabbly टेक नाम का जो पेज है उसको सिलेक्ट करना होगा। ये रहा, क्लिक करके मैंने चूज़ कर लिया। और भी सारे जो नाम आ रहे थे वो भी मेरे पेजेस के नाम थे जो भी मेरे अकाउंट में मौजूद हैं, है ना। वो नाम यहाँ पे इसलिए रिफ्लेक्ट हो रहे थे क्योंकि मेरा फेसबुक अभी कनेक्टेड है Pabbly कनेक्ट से। कनेक्ट होने के बाद अब यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं number of number of post ये मुझसे बोल रहा है, तो मैं यहाँ पे वन लिख देता हूँ, है ना। इसका मतलब ये है कि आप एक बार में कितनी पोस्ट का डेटा चाहते हैं, तो मैं चाहता हूँ एक बार में आप एक ही पोस्ट का डेटा कैप्चर करें, है ना, दस या बीस पोस्ट का ना करें। तो आप अगर चाहते हैं कि एक साथ पाँच या छः या फिर दस या सौ सौ पोस्ट का डेटा कैप्चर करें तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं जैसा कि नीचे दिया गया है हमें, ठीक है। नीचे आके क्लिक करता हूँ सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तो जैसे ही सेवन सेंड पे क्लिक करूँगा, रिसेंटली जो भी मैंने इस Pabbly टेक पेज पे पोस्ट किया होगा, जैसा कि आप देख रहे हैं ये वीडियो मैंने पोस्ट की है, वॉच दिस वीडियो, इसका जो है डिस्क्रिप्शन है और ये वीडियो कुछ इस तरह की। तो इस वीडियो की डिटेल्स जो है Pabbly कनेक्ट के पास यहाँ पे कैप्चर हो जाएंगी। तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको। सेवन सेंड पर क्लिक किया मैंने और यहाँ पे तुरंत मेरे पास डिटेल्स कैप्चर हो गई हैं, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, है ना। और यहाँ पे मेरे पास ये लिंक है वीडियो की, फेसबुक पोस्ट की लिंक है, सीधे फेसबुक पोस्ट पे जा सकता हूँ इससे मैं, और नीचे आ जाऊँगा तो मुझे टाइम मिल जाएगा कब क्रिएट हुआ, है ना, और जो पेज का नाम है वो मुझे मिल जाएगा, फॉर्म आईडी मुझे मिल रही है, फुल पिक्चर यहाँ पे मुझे मिल जाएगी, आइकन, आईडी वगैरह वगैरह। यहाँ पे कई सारी फील्ड्स हैं जो मुझे मिल गई। और ये डिस्क्रिप्शन जो मैंने डाला था watch this video same to same है, है ना। और यहाँ पे शायद जो मैंने वीडियो डाली है उसकी लिंक है, इसको मैं कॉपी करके एक बार ओपन करके देखता हूँ कहाँ लेके जाती है ये लिंक मुझे। ओके, सो मैंने ओपन किया, सो ये पिक्चर पे लेके जा रही है, जो वीडियो की पिक्चर है उस पर लेके जा रही है, ठीक है। और नीचे आ जाता हूँ और नीचे देख लेता हूँ मैं क्या क्या हमको मिला है, है ना।
काफ़ी सारी डिटेल्स जो है Pabbly कनेक्ट ने कैप्चर की हैं, है ना। यहाँ पे हमें मिल गया मीडिया सोर्स, ओके, शायद ये हमारा जो है हो सकता है यूआरएल वीडियो का, ओके। चलिए इसको मैं कॉपी करके न्यू टैब में ओपन करके देखता हूँ कि कहाँ लेके जाता है ये वीडियो, ये यूआरएल मुझे। सो मैंने ओपन किया तो सीधे वीडियो जो है यहाँ पे चलने लगी है, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो हमें यूआरएल भी मिल गया हमारे वीडियो का। सेम यूआरएल हमें शेयर करना है हमारे किस पे, टेलीग्राम के ग्रुप या चैनल पे, ओके। सो ये जैसा कि आप देख रहे हैं मीडिया सोर्स नाम है जहाँ पे ये यूआरएल है, ओके, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और नीचे आ जाता हूँ, और क्या क्या डिटेल्स हैं, है ना, attachment data URL, attachment details हैं वगैरह वगैरह, सारी की सारी डिटेल्स लगभग Pabbly कनेक्ट ने अपने पास कैप्चर कर ली है। मीडिया टाइप जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो है, ओके। सो मतलब कनेक्शन एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है फेसबुक पेज और Pabbly कनेक्ट के बीच में। अब मैं जब भी इस फेसबुक पेज के ऊपर जिसका नाम है Pabbly टेक, इस पेज के ऊपर कोई भी न्यू पोस्ट करूंगा तो उसकी डिटेल्स Pabbly कनेक्ट अपने पास कैप्चर कर लेगा, जैसे कि इस पोस्ट की की है, ओके। तो अब मैं चाहता हूँ इस पोस्ट से रिलेटेड एक मैसेज जो है सेंड हो जाए मेरे टेलीग्राम पे। सो ऐसा करने के लिए मुझे क्या करना होगा, सेकंड एप्लीकेशन में चूज़ करना होगा टेलीग्राम को। लेकिन अभी हम तीनों चीज़ों के लिए जो है ऑटोमेशन बना रहे हैं, ये वीडियो के लिए भी, इमेज के लिए भी और टेक्स्ट मैसेज के लिए भी। तो यहाँ पे हमें तीन राउटर्स लगाने होंगे, ठीक है, है ना। तो यहाँ पे मैं सर्च करूंगा राउटर को और चूज़ कर लूंगा। Pabbly कनेक्ट का ग्रेट फीचर है, है ना। देन यहाँ पे राउट वन, राउट टू और एक और राउट ऐड कर दूंगा, राउट थ्री, ठीक है। फर्स्ट वाला होगा इमेज के लिए, फर्स्ट वाला होगा वीडियो के लिए, सेकंड वाला इमेज के लिए और थर्ड वाला टेक्स्ट पोस्ट के लिए, ठीक है। तो रीनेम कर देता हूँ फर्स्ट वाले को। सबसे पहले मैं इसको मैं नाम दे देता हूँ for video, okay, for video मैंने नाम दिया फॉर वीडियो, क्योंकि ये ये वाला जो राउटर है वो वीडियो के लिए। Then set filter and action step पे क्लिक करके यहाँ पे जो फिल्टर लगाऊंगा मैं, यहाँ से सिलेक्ट लेबल के अंदर मैं चूज़ कर लूँगा किसको, मीडिया टाइप को, ओके, वीडियो है जो कि, ठीक है। तो मैंने इस पे जैसे क्लिक किया फेसबुक का ऑप्शन आया, फेसबुक पे क्लिक करने के बाद सारा डेटा ओपन हो गया। देन मुझे यहाँ पे सर्च करना है मीडिया, ओके। सो यहाँ पे मीडिया जब मैं सर्च करूँगा तो मेरे सामने जैसा कि आप देख रहे हैं सबसे नीचे मिल जाएगा मुझे media type is equals to video. इसको चूज़ करूँगा, इक्वल्स टू यहाँ पे लिख दूंगा वीडियो, ओके, बस, ठीक है। देन क्लिक करूंगा save and send test request पे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कंडीशन ट्रू आई है, इसका मतलब ये है कि जब भी media type equals to video हो तभी आप इस वाले राउटर को आगे बढ़ाएं, ठीक है। तो अभी हम वीडियो वाले के लिए कर रहे हैं, दैट्स वाई हमने जो है मीडिया टाइप वीडियो चूज़ किया है। देन डन पे सेव पे क्लिक कर देंगे। अब हमें क्या करना है, टेलीग्राम के एक ग्रुप या चैनल पे मैसेज सेंड करना है। सो प्लस बटन पे क्लिक करके चूज़ कर लूँगा अपने टेलीग्राम को, ओके। सर्च किया मैंने टेलीग्राम बोट को और चूज़ कर लिया, ठीक है। ये वो ग्रुप है जिसका नाम है टीम मैग्नेट ब्रेन्स, जिस पर मैं चाहता हूँ कि जब भी मैं मेरे फेसबुक टैग वाले, Pabbly टैग वाले पेज के ऊपर कोई न्यू पोस्ट करूं तो ऑटोमेटिकली वो मेरे इस ग्रुप के ऊपर शेयर हो जाए एज अ मैसेज, ठीक है। तो ऐसा करने के लिए मैंने चूज़ किया टेलीग्राम बोट को। देन एक्शन इवेंट में मैं चूज़ करूँगा सेंड अ वीडियो को, क्योंकि हम वीडियो सेंड कर रहे हैं। देन जब फोटो वाला राउटर सेट करेंगे तो उसमें फोटो सेंड करेंगे ना, तो अभी मैं चूज़ करूँगा सेंड अ वीडियो को, ओके। देन क्लिक करूँगा कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए।
उसके बाद क्लिक करूंगा ऐड न्यू कनेक्शन पे। एक न्यू कनेक्शन के लिए चाहिए मुझे टोकन। टोकन कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, सारी डिटेल्स नीचे मुझे दी गई हैं बहुत ही क्लियरली। चलता हूँ अपने टेलीग्राम के वेब पे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने अपना टेलीग्राम वेब ओपन करके रखा है। यहाँ पे मुझे सर्च करना होगा बॉट फादर को, ठीक है। सर्च किया बॉट फादर को, जिनके आगे ब्लू टिक लगा है उसको चूज़ कर लेना है। देन रीस्टार्ट बोट पे क्लिक करके बॉट को स्टार्ट कर देना है। देन यहाँ पे आपको टाइप करना है स्लैश न्यू बॉट को, ओके। ये रहा न्यू बॉट, टाइप करके चूज़ कर लेना है। ये हमसे पूछ रहा है कि क्या नाम से आप पुकारना चाहेंगे अपने बॉट को, तो मैं अपने बॉट को नाम दे दूंगा फेसबुक, ठीक है, फेसबुक फेसबुक बॉट, ठीक है, फेसबुक बॉट मैंने नाम दे दिया अपने बॉट को, ठीक है। और अब ये मुझसे बोल रहा है कि एक यूज़र नेम भी दीजिए आपके बॉट को, लेकिन उसके लास्ट में अंडरस्कोर बॉट होना चाहिए। सो अंडरस्कोर बॉट पहले ही कॉपी कर लेता हूँ। देन मैं अपने बॉट को एक नाम दे देता हूँ, मैं नाम दे देता हूँ फेसबुक 3421, ठीक है, 3421 मैंने नाम दे दिया अपने बॉट को, फेसबुक 3421, है ना, ये मैंने नाम दिया है। Done, congratulations on your new bot, you will find it at, यहाँ पे हमको इस लिंक पे हमारा बोट मिल जाएगा। क्लिक करता हूँ। सो यस, यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक बॉट के नाम से एक बॉट क्रिएट हो गया और जिसका यूज़र नेम जो मैंने दिया था वही सेम है। स्टार्ट कर देता हूँ इस बॉट को, है ना, बॉट हमारा सक्सेसफुली स्टार्ट हो गया। देन वापस आता हूँ बॉट फादर पे और जिस टोकन के लिए मैं आया था इस टोकन को कॉपी कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे इस बॉट को इंटीग्रेट करना है अपने Pabbly Connect से। तो आया Pabbly Connect पे, जो टोकन कॉपी किया था उसको यहाँ पे पेस्ट किया, देन क्लिक करूँगा सेव पे, तो मेरा जो बॉट के साथ कनेक्शन है Pabbly Connect का वो सक्सेसफुली हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कनेक्टेड है मेरा बॉट किससे, Pabbly Connect से। अब कनेक्ट होने के बाद आपको क्या करना है, आपके बॉट को, ये जो बॉट है जो मैंने बनाया है फेसबुक बॉट, इसको मुझे ऐड करना होगा इस ग्रुप में, जिस ग्रुप में मैं चाहता हूं कि ऑटोमेटिकली मैसेज सेंड हो, ठीक है। इस ग्रुप में ऐड करके इस ग्रुप का एडमिन बनाना होगा मुझे बॉट को। तो ऐड तो मैं कर सकता हूं किससे, टेलीग्राम वेब से, लेकिन एडमिन बनाने के लिए मुझे क्या करना होगा, अपने मोबाइल फ़ोन का यूज़ करना होगा या फिर अपने पीसी में टेलीग्राम जो एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल करना होगा। बिना एप्लीकेशन इंस्टॉल किए आप जो है किसी को भी किसी ग्रुप का एडमिन नहीं बना सकते, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ऐड तो कर ही सकता हूँ, तो पहले ऐड कर लेता हूँ बॉट को। क्या नाम है मेरे बॉट का, फेसबुक बॉट, ओके, ये रहा फेसबुक बॉट, चूज कर लिया, इसको मैंने इस ग्रुप में ऐड कर लिया। देन अब मैं अपने मोबाइल फ़ोन में आ गया हूँ। अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर जाके मैं इस बॉट को इस ग्रुप का बना देता हूँ एडमिन, ओके। सो यहाँ पे मैंने अपने बॉट को जिसका नाम है फेसबुक बॉट, उसको प्रमोट कर दिया है एज अ एडमिन इस ग्रुप का, ओके। हो गया है, एडमिन बन गया है ग्रुप का। इस ग्रुप का बॉट जो है हमारा उसको अब मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ, ठीक है। अब आ जाता हूँ वापस Pabbly Connect पे। तो अभी एडमिन भी बना दिया है हमने और ग्रुप में ऐड भी कर दिया है। देन अब हमें चाहिए chat ID. So chat ID के लिए आपको चलना होगा अपने वापस से ग्रुप के ऊपर, जिस भी ग्रुप में आप मैसेज सेंड करवाना चाहते हैं। जब आप ग्रुप ओपन करेंगे तो ऊपर जो लिंक आएगी आपकी, ये लिंक के अंदर आपको कॉपी करना है माइनस से लेके आखिरी तक के जो भी अंक हैं उनको कॉपी कीजिए, आइए Pabbly Connect में और यही आपकी चैट आईडी और पेस्ट कर दीजिए उसको, ठीक है। पेस्ट करने के बाद नीचे आ जाएंगे कैप्शन पे। सो कैप्शन हमारे पास है पहले से जो हमें मिला है किससे, हमारे फेसबुक से, है ना। ये कैप्शन जो मैंने डाला था वीडियो के अंदर, वॉच दिस वीडियो, जो मैंने आपको पढ़वाया भी था, जो डेटा हमें फेसबुक से मिला था, तो वो डेटा मुझे यहाँ पे ऐड कर देना है। सो ऐसा करने के लिए मुझे एक टेक्निक का यूज़ करना होगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग, है ना। मैपिंग से हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा हमारी एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही इजीली ऐड कर सकते हैं। कैसे ऐड करेंगे, ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया, नीचे ऑप्शन आया फेसबुक पेजेस का, क्लिक किया फेसबुक पेजेस पे तो सारा डेटा ओपन हो गया जो भी मुझे मिला था फेसबुक पेजेस से। अब जो है कैप्शन है, जो डिस्क्रिप्शन था उसको मुझे फाइंड करना है और क्लिक करके यहाँ पे ऐड कर देना है। ओके, सो कहाँ गया कैप्शन, है ना, फाइंड कर लेता हूँ मैं यहाँ पे, है ना, कैप्शन ये रहा, ठीक है। मैसेज के रूप में जो आया वॉच दिस वीडियो, ये रहा हमारा डिस्क्रिप्शन जो हमने दिया था हमारे फेसबुक पोस्ट के अंदर, ये मैंने क्लिक करके ऐड कर दिया। कितना सिंपल है, इसी को कहते हैं मैपिंग। जितना इजी और सिंपल है मैप करना, उतना ही इंपॉर्टेंट भी, क्योंकि अगर आप डेटा मैप नहीं करते तो आपका जो ऑटोमेशन है वो परफेक्टली वर्क नहीं करता, और जो आप सेम टू सेम लिख देते हैं वो सेम टू सेम ही रहता है एज इट इज़, ठीक है, है ना। तो इसलिए मैप करना इंपॉर्टेंट है। तो जहाँ जहाँ मैं डेटा मैप कर रहा हूँ आपको भी वहाँ वहाँ डेटा ऐड करना, मैप करना कंपलसरी है, ठीक है। अब आ जाते हैं U R L file I D पे। ओके, सो यहाँ पे हमको वो लिंक ऐड करनी है, कौन सी वाली, सोर्स मीडिया वाली जो मैंने आपको ओपन करके दिखाई थी न्यू टैब में, जहां से हम सीधे वीडियो पे पहुंच गए थे, तो वो वाली जो यूआरएल है हमको यहाँ पे मैप करनी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाता हूँ, क्लिक करता हूँ फेसबुक पेजेस पे और यहाँ पे सर्च करता हूँ मीडिया। ओके, मीडिया सर्च किया मैंने तो ये मुझे मिल गई मीडिया सोर्स वाली यूआरएल। ओके, सो इसको क्लिक करके यहाँ पे मैप कर देना है, सिंपल कर दिया मैप। देन आ जाता हूँ नीचे, पर्स मोड जो है आ, मैंने रखा है एच टी एम एल, आप इसको चेंज भी कर सकते हैं, डिसेबल नोटिफिकेशंस नो, आप इसको येस भी कर सकते हैं। अब क्लिक करूंगा save and send test request पे, तो जैसे ही save and send test request पे क्लिक करूंगा ये एक जो है मैसेज इस ग्रुप पे ऑटोमेटिकली शेयर हो जाएगा, जो कि शेयर करेगा मेरा फेसबुक बोट, ठीक है। चलिए क्लिक करता हूं save and send test request पे। Save and send test request पे क्लिक करने के बाद रिस्पॉन्स सक्सेसफुली रिसीव्ड हो गया, एकदम पॉजिटिव रिस्पॉन्स। और जैसा कि आप देख रहे हैं टेलीग्राम पे एक नोटिफिकेशन भी आ गया है। यस, यहाँ पे सक्सेसफुली वही सेम टू सेम वीडियो वही डिस्क्रिप्शन के साथ एज अ मैसेज पोस्ट हो गया है, जो वीडियो मैंने अपलोड किया था अपने फेसबुक पेज पे। एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है ये वाला राउटर मेरा, है ना। वीडियो वाला मैंने सेट कर दिया, जस्ट अब मुझे डन पे क्लिक कर देना है। तो अब तक मैंने इतना ऑटोमेशन सेट कर दिया है कि अब जब भी मैं अपने फेसबुक पेज पे अगर कोई वीडियो पब्लिश करूंगा, कोई वीडियो पोस्ट जो है डालूंगा, तो ऑटोमेटिकली वो वीडियो पोस्ट उसके डिस्क्रिप्शन के साथ एज अ मैसेज जो है सेंड हो जाएगी मेरे टेलीग्राम के इस ग्रुप पे, जिसका नाम है टीम मैग्नेट ब्रेन्स। मेरे इन्वॉल्वमेंट के बिना ऑटोमेटिकली शेयर होगी, ठीक है। चलो वीडियो के लिए तो मैंने कर दिया राउटर को सेट। अब मुझे यही सेम राउटर जो है सेट करना है दो और के लिए, किसके लिए, फोटो के लिए भी और टेक्स्ट के लिए भी। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, ये नीचे वाले जो राउट्स हैं इनको डिलीट कर देता हूँ, है ना। क्यों डिलीट कर रहा हूँ बता देता हूँ मैं आपको, क्योंकि मैं अपने ये जो फर्स्ट वाला जो राउट है इसको ही क्लोन करूँगा, क्योंकि थोड़ी थोड़ी स्टेप्स जो है हमें चेंज करनी है, बाकी सब सेम ही प्रोसेस रहेगी। तो इसको दो बार मैं क्लोन कर लेता हूँ, एक बार इमेज के लिए, ठीक है, देन एक बार और क्लोन कर लेता हूँ किसके लिए, हमारे टेक्स्ट के लिए, ठीक है। तो आ जाता हूँ ऊपर, अब इसको मैं रीनेम कर देता हूँ। सबसे पहले तो इसको क्लोन यहाँ से इसके बैक स्पेस से हटा के इसको मैं कर देता हूँ फॉर इमेज, ठीक है, फॉर इमेज। अब हम इमेज के लिए करेंगे, ठीक है। सो सेट फिल्टर पे क्लिक करूँगा। आ, उससे पहले मैं एक इमेज जो है पोस्ट कर देता हूँ जाके अपने फेसबुक के जो है फेसबुक के ग्रुप के ऊपर, ओके, ग्रुप बोल रहा हूँ, फेसबुक के हमारे पेज के ऊपर। सो, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे एक फेसबुक पेज पोस्ट जो आप देख रहे हैं रिसेंटली मेरे पास फेसबुक पेज पोस्ट है एक, है ना, आ, ये वाली आप देख पा रहे हैं इमेज के रूप में जो है, और उसका डिस्क्रिप्शन आप देख लिए, easily connect multiple applications to automate your task, ठीक है। तो आता हूँ Pabbly Connect पे वापस और ऊपर आके अब दोबारा मैं क्लिक करता हूँ save and send test request पे। तो रिसेंट, सबसे रिसेंट वाली ये पोस्ट है, तो इसकी डिटेल्स मेरे सामने आ जाएंगी, है ना। सो, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं डिटेल्स कैप्चर कर ली है Pabbly Connect ने, और जो डिस्क्रिप्शन था मेरा वही सेम डिस्क्रिप्शन है, easily connect multiple applications to automate your task. और भी सारी डिटेल्स है मेरे पास ऊपर, फुल पिक्चर यहाँ पे मेरे पास है, है ना। और नीचे आ जाऊँगा तो और भी डिटेल्स मुझे मिल जाएंगी, है ना। जो भी डिटेल्स हमें पहले मिली थी वही सेम डिटेल्स हमें यहाँ पे मिल गई हैं, है ना। यहाँ पे मीडिया सोर्स हमें मिल गया है जिससे हम डायरेक्ट हमारी इमेज पे जा सकते हैं। कॉपी करता हूँ इसको, इस लिंक को और न्यू टैब में ओपन करके देखता हूँ कहाँ लेके जा रही है। तो सीधे वही जो मैंने पोस्ट डाला था तो वही पोस्ट यहाँ पे मेरे सामने उसी की इमेज बिल्कुल एकदम सही है, ठीक है। तो यही सेम अब हमें प्रोसेस करनी है किसके साथ, इमेज के साथ। तो सेट फिल्टर पर क्लिक किया, है ना, आए वापस हमारे जो फिल्टर के ऊपर, देन यहाँ पे हमको सिलेक्ट करना है, अब क्या सिलेक्ट करना है, मीडिया टाइप, ओके। सो यहाँ पे मैंने सर्च किया मीडिया टाइप को, सबसे नीचे स्क्रॉल किया, ये मिल गया मुझे मीडिया टाइप फोटो है इस बार, ओके। देन इक्वल्स टू यहाँ पे लिख दूंगा फोटो, है ना। देन क्लिक करूंगा save and send test request पे। इसका मतलब यह हुआ कि अब जब भी मीडिया टाइप फोटो हो तो इक्वल्स टू फोटो हो तभी आप इस वर्कफ्लो को आगे बढ़ाएं, है ना, ये वाले राउटर को। तो कंडीशन ट्रू है क्योंकि अभी हमने फोटो अपलोड किया है हमारे कहाँ पे, फेसबुक पेज पे, that's why. Then Telegram bot पे आऊँगा और यहाँ पे टेलीग्राम बोट के ऊपर आने के बाद एक्शन इवेंट में इस बार चूज करूँगा सेंड आ फोटो को, क्योंकि हम फोटो सेंड कर रहे हैं। देन कनेक्ट पे क्लिक करूंगा, कनेक्शन एक बार कर चुका हूं, that's why select existing connection पे क्लिक करके पुराने कनेक्शन का ही यूज़ करूंगा, ठीक है। अब वापस से चैट आईडी चाहिए, चैट आईडी आ गए वापस से, ये रही चैट आईडी, कॉपी किया, आए Pabbly Connect पे और यहाँ पे पेस्ट कर दी chat ID, simple. Then caption map कर देते हैं, कैप्शन जैसे कि वीडियो वीडियो में किया था हमने कैप्शन मैप, है ना, मैसेज के नाम से हमें मिल गया caption, easily connect multiple applications to automate your task, map कर दिया सिंपल।
देन यूआरएल के अंदर हमें मीडिया सोर्स वाली यूआरएल डालनी है, है ना। सो यहाँ पे मैं सर्च करूँगा मीडिया, सो यहाँ पे मुझे ये मिल गई मीडिया इमेज सोर्स, ओके ये रही। क्लिक करके यहाँ पे मैप कर दिया मैंने इसको सिंपल। देन आके सिंपली क्लिक करूँगा save and send test request पे। So save and send test request पे जैसे ही क्लिक करूंगा एक जो है मैसेज शेयर हो जाएगा उस फोटो के साथ और उस डिस्क्रिप्शन के साथ मेरे जो है टेलीग्राम के इस ग्रुप के ऊपर ऑटोमेटिकली, है ना, मुझे नहीं करना पड़ेगा। तो मैंने क्लिक किया save and send test request पे। Save and send test request पे क्लिक करने के बाद रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया, एकदम पॉजिटिव रिस्पॉन्स है और तुरंत नोटिफिकेशन आया, ओपन करके दिखा देता हूँ। सो यस, सेम इमेज और सेम डिस्क्रिप्शन के साथ यहाँ पे भी वो सेम पोस्ट जो है क्रिएट हो गया है एकदम परफेक्टली। तो यहाँ पे अभी मैंने अपना सेकंड वाला राउटर भी सेट कर दिया है, डन सेव पे क्लिक करके डन पे अब मुझे क्लिक कर देना है। और अब मेरा इतना जो है ऑटोमेशन सेट हो गया कि अब जब भी मैं कोई जो है फेसबुक के ऊपर इमेज पोस्ट करूँगा तो ऑटोमेटिकली वो सेम इमेज डिस्क्रिप्शन के साथ मेरे ग्रुप पे शेयर हो जाएगी मेरे इन्वॉल्वमेंट के बिना ऑटोमेटिकली। ये हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कंफर्म है, ठीक है। अब थर्ड वाला एंड लास्ट वाला हमारा है किसके लिए, टेक्स्ट के लिए, है ना। फॉर टेक्स्ट सिंपल लिख देता हूँ, फॉर टेक्स्ट, ठीक है। अपडेट, देन सेट फिल्टर पे क्लिक करूंगा। उससे पहले एक टेक्स्ट पोस्ट जो है मैं कर देता हूं जाके Pabbly हमारे uh, जो है चैनल पेज के ऊपर, सॉरी, है ना। यहाँ पे मैं पोस्ट क्रिएट करता हूँ, क्रिएट पोस्ट पे क्लिक करके, है ना, यहाँ पे मैं लिखता हूँ we have a new integration video on YouTube to Discord, Discord, please go and check our channel. Okay, एक ये मैंने टेक्स्ट पोस्ट कर देता हूँ सीधे, ठीक है। ये पोस्ट कर दिया मैंने, पोस्ट हो रहा है। सो यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं सक्सेसफुली पोस्ट हो गया है ये। आता हूँ Pabbly Connect पर और ऊपर आके क्लिक करूंगा save and send test request पे। सो मैं सेव एंड सेंड पे क्लिक करूंगा तो सक्सेसफुली इस पोस्ट की डिटेल्स मेरे पास आ जाएंगी। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे पोस्ट की डिटेल्स आ गई हैं हमारे पास, है ना, जो कि आप देख पा रहे हैं। मैसेज जो है जो मैंने डाला था वहाँ पे, we have a new integration video on YouTube Discord, please go and check, है ना, यूट्यूब टू डिस्कॉर्ड, है ना। और भी नीचे सारी डिटेल्स हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं, है ना। Status type, mobile status update, okay, promotion status वगैरह वगैरह, है ना। काफ़ी सारी डिटेल्स आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, आपके सामने है, ठीक है। एक्शंस, कमेंट, शेयर और ये रहा इंस्टाग्राम एलिजिबिलिटी। अभी हमको जाके ये सिलेक्ट करना है ना, कहाँ पे, हमारे उसके अंदर। तो मैं इसको पहले कॉपी कर लेता हूँ, आता हूँ वापस से अब अपने किसके अंदर, राउटर के अंदर। फॉर टेक्स्ट वाले राउटर पे क्लिक किया, सेट फिल्टर पे, देन आया फिल्टर के ऊपर और यहाँ पे जो है मुझे सेलेक्ट लेबल के अंदर इस बार चूज़ करना होगा, जो कि मैंने आपको अभी दिखाया ना ऊपर।
है ना, इसको मैंने कॉपी किया, ये रहा इंस्टाग्राम एलिजिबिलिटी को। ओके, इसको मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया और यहाँ पे जो मैंने कॉपी किया था उसके सामने वाला डेटा उसको पेस्ट कर दिया। सिंपल, जब ये इक्वल्स टू ये हो तभी ये वर्कफ्लो आगे बढ़े। सेव एंड सेंड पे क्लिक करूँगा, है ना, कंडीशन ट्रू है। देन आ जाऊंगा वापस नीचे और यहाँ पे एक्शन इवेंट में सेंड अ वीडियो को ना चूज़ करते हुए सेंड अ टेक्स्ट मैसेज को चूज़ करूँगा। देन कनेक्ट पे क्लिक करूँगा, दोबारा पुराने कनेक्शन का यूज़ करूंगा, सेव पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। चैट आईडी दोबारा से चाहिए, चैट आईडी फिर कॉपी कर लेते हैं चल के हम। ये रही हमारी चैट आईडी, आए Pabbly Connect पे और पेस्ट कर दिया, ठीक है, सिंपल। देन टेक्स्ट मैसेज यहाँ पे मैप कर देंगे, है ना, सर्च करूँगा मैसेज, ये रहा, मैप कर दिया सिंपल। और नीचे आया, क्लिक किया save and send test request पे। सक्सेसफुली एक मैसेज जो है शेयर हो जाएगा टेलीग्राम के ग्रुप पे। जैसे कि आप देख रहे हैं ये मैसेज आ गया, we have a new integration video on YouTube to Discord, please go and check our channel. Successfully हमने हमारा ऑटोमेशन सेट कर दिया। जस्ट अब हमें डन पे क्लिक कर देना है, हमारा काम अब ख़त्म हो गया है। अब मैं आपको बता दूं कि अब क्या होगा। अब फ्यूचर में या फिर अभी जब भी आप आपके फेसबुक पेज पे जाके कोई भी पोस्ट करोगे, चाहे वो इमेज हो, चाहे वो वीडियो हो, चाहे वो कोई टेक्स्ट पोस्ट हो, तो ऑटोमेटिकली वो सेम पोस्ट आपके टेलीग्राम के इस ग्रुप के ऊपर एज अ मैसेज क्रिएट हो जाएगी। जैसे कि ये वीडियो हुई, जैसे कि ये इमेज हुई और जैसे कि ये टेक्स्ट पोस्ट हुई, है ना। वीडियो के अंदर जो भी डिस्क्रिप्शन होगा उस डिस्क्रिप्शन के साथ पोस्ट होगी, इमेज के अंदर जो भी डिस्क्रिप्शन होगा उसके उस, उस डिस्क्रिप्शन के साथ पोस्ट होगी और जो टेक्स्ट पोस्ट होगी वो सिंपली पोस्ट यहाँ पे एज अ मैसेज क्रिएट हो जाएगी। आपके इन्वॉल्वमेंट की एक परसेंट भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपका काम सिर्फ इतना रहेगा कि आपको जाके बस फेसबुक पेज पे अपनी एक पोस्ट क्रिएट करनी है, चाहे वो किस भी तरीके की पोस्ट हो। ऑटोमेटिकली बिना आपकी इन्वॉल्वमेंट के वो शेयर हो जाएगी आपके जो है टेलीग्राम के इस ग्रुप के ऊपर। कई लोगों को डाउट रहता है कि प्रोसेस बार बार करनी है, बिल्कुल नहीं करनी है, बस एक बार कर दी, अब हमारा काम खत्म है। अब ये जो प्रोसेस हमने अभी करी है ना, ये सॉफ्टवेयर जो Pabbly Connect है जिसकी हेल्प से हमने किया है, ये Pabbly Connect खुद ब खुद इसको दोहराता रहेगा, फॉलो करता रहेगा, जीवन भर ये जो है ऑटोमेशन चलता रहेगा जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है। ऑटोमेटिकली ये प्रोसेस होती रहेगी, आपको देखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। और एक बात और बता देता हूं कि कभी-कभी 10 से 15 मिनट का टाइम लग सकता है रिस्पॉन्स आने में कि आपने 15 मिनट यहाँ 15 मिनट पहले यहाँ पे पोस्ट किया हो और 15 मिनट के बाद टेलीग्राम के इस ग्रुप के ऊपर जो है मैसेज आया हो, तुरंत नहीं आता है कभी-कभी, तो पैनिक या घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको पैनिक होने की, है ना। बिल्कुल 100% श्योरिटी के साथ 15 मिनट आप वेट कर लेना और आपके पास जो है रिस्पॉन्स आ जाएगा। ओके, सो जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.